दोस्तो, अंत्रिक्स की दुनिया कही एसे राज अपने अंदर दबाई बैठी है जो हमारे लिए एक रहस्य की पहली बने हुए है अभी तक हमने अंत्रिक्स के एक छोटे से भाग को भी अच्छी तरसे नहीं समझा है तो खेर पूरा अंत्रिक्स तो दूर की बात है तुस्तो अमेरिकी अंत्रिक्स एजेंसी नासा ने एक ऐसा एस्टेरोइड यानि उलका पिंट को खोज निकाला है जो कि पूरा का पूरा लोहे का बना हुआ है इस esteroid में इतना अधिक मात्रा में लोगा है कि अगर इसे प्रिस्वी पर लाकर बेचा जाए तो प्रिस्वी पर रहने वाला हर एक व्यक्ति को करीब एक बिलियन पाउंड यानि की 9621 करोड रुपे मिल सकते हैं यहाँ पर करोड रुपे की बात हो रही है चलता फिरता खाजाने से कम नहीं है या esteroid तो चलिए दोस्तो आज की इस वीडियो रिपोर्ट में इसके बारे में विस्तार से जनते हैं एलो दोस्तो मैं हूँ आपका दोस्त शुरेश सांचोरी आप देख रहे हैं रहस्य टेलविजन यूट्यूब चनल दोस्तो नासा ने इस लोही के भंडार वाले esteroid का नाम 16 साइकी रखा है इस शुद्र ग्रह का नाम अपसरा साइके के नाम पर रखा गया था जिनोंने का साम देवशे शादी की थी यह esteroid मंगल और ब्रसपती के बीच में मोजूद esteroid belt में इस्थित है 16 साइक एक विशाल धातु शुद्रग्र है जो प्रिथवी की तुलना में सूर्य से लगबग तीन गुना दूर है इसका ओस्त व्यास लगबग 140 मिल यानि की 256 किलो मिटर है प्रिथवी की चंदर्मा के व्यास का लगबग 16 या लोस एंजलिस और सेन डिएगो के बीच की दूरी के बराबर चटानी या बरफीले पिंडो वाले अन्या दिकांस शुद्रगरों से विपृत वैग्यानिकों का मानना है कि एम प्रकार धातु शुद्रग्रह 16 मानस में ज्यादा तर धातु के लोहे और निकिल शामिल है जो प्रिथवी की कोर के समान है वैग्यानिकों का आसरी है कि मानस एक प्रारंबिक ग्रह का एक उजागर कोर हो सकता है शायद कोई मंगल ग्रह जितना बड़ा कोई ग्रह हो और अरबो सालों पहले कई हिंसक टकरों के वैग्यानिकों का अनुमान है प्रिथवी पर खगोल विदो ने रडार और अन्य उपकरणों के मध्यम से 16 मानस का दिन किया है तब वैग्यानिकों को इस बात का पता चला कि यह एस्टेरियोट कुछ आलू के आकार के सवान दिखता है इस एस्टेरियोट को सूरज का एक राउंड काटने में करीब प्रिथवी के पांच साल लग जाते है लेकिन अपनी धूरी पर एक बार घूमने के लिए केवल चार घंटे से थोड़ा अधिक समय लेता है इस समय को वहां का एक दिन माना जाता है इस पूरे एस्टेरियोट पर मोजुद लोहे के कुल कीमत करी प्रिप 8000 क्वांट है यानी 8000 के पीछे 15.0 बिडिस मेकजीन दे टाइम्स के अनुसार 8000 क्वांट यानी धरती पर मोजुद हर आदमी को 1,000,000,000 यानी 9,621 करोड रुपे मिलेंगे ये कीमत उस एस्टेरियोट पर मोजुद लोहे की है यानी कि हम धरती पर जितने भी लो मूडट बन जाएंगी सुनकर ये बात बहुत ही अच्छी लगती है आपको भी ये बात अच्छी लगी हई क्या नासा का कहना है कि इस एस्टेरियोट को धरती के करीब लाने की कोई योजना निहीं है लेकिन इस पर जाकार इसके लोहे की जाँच करने की योजना बनाइ ज वाले एस्ट्रोड को लेकर वैग्यानिकों में खासा उत्सा है हालांकि नासा ने कहा है कि फिलहाल इस एस्ट्रोड को धर्ती के करीब लाने की कोई योजना नहीं है लेकिन इस तक पहुंच कर इसमें मोजुद लोही की चांच करने की योजना बने जारी है इस एस्ट्रोड क पहुंचने और अध्यन कर लोटने में साथ साल का वक्त लगेगा। ये पेचीदा शुद्र ग्रया मानस मिशन का प्रात्मिक लगसे है। 2022 के अगस्त में लोंच करने के लिए लगसित मानस अंत्रिक्ष यान 2023 में मंगल ग्रया की गुरुत्वाकर्षण की साथा के बाद 2026 की शुरुवात में इस शुद्र ग्रया पर पहुंचेगा। इस मिशन का लक्स ये अन्य बातों के अलावा इस बात का भी पता लगाना है क्या वाकई में ये शुद्र ग्रया किसी बड़े पिंट का मूल है। अब दोस्तों इसके बारे में आपका क्या सोचना है क्या चलता फिरता ये खजाना प्रिस्वी की तरफ खीच कर हम लापाएंगे या फिर ये चलता फिरता खजाना हमारे हाथ नहीं लगेगा। अपनी प्रतिकरिया नीचे कॉमेंट बॉक्स में जरूर दे। अगर आप ऐसे ही अंतरिक्स की खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो इस चनल को सब्सक्राइब करें और इस डिस्क्रिप्सिन में दी गई एप्लिकेशन को डाउनलोड करें। धन्यवाद।